उनके लिए खाने के लिए पैसे नहीं है, पहनने के लिए कपड़ा नहीं है, वो क्या है पैसे देकर रैन बसेरों में कैसे रह सकते हैं? इनका कोई क्या है रहने के लिए जो स्थान नहीं है और क्या है मरे जा रहे हैं। ऐसे लोगों को कुछ दिन तक हमारा जो घर है उनको दे दे। बच्चों की आंखों में एक प्रकार की आशा जो थी, जो कि चंद्र प्रकाश की, और वो देख रहे थे। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे प्रथम पीयूसी के जितने भी विद्यार्थी हैं, आप सबका मेरी कक्षा में स्वागत है। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, पिछली कक्षा में जो अपठित गद्यांश है, इसके अंतर्गत शीतलहर जो पाठ है, जो पाठ चौथा पाठ शीतलहर, इसके बारे में हमने चर्चा की थी। आज इस पाठ में आगे और क्या है इसी के बारे में जानेंगे। पिछली कक्षा में आपका पाठ यहाँ तक हो गया था, जो इस पाठ का मुख्य नायक है चंद्र प्रकाश। वो जो है एक ग्रुप हाउसिंग सोसाइटी में अपना फ्लैट खरीदता है और क्या है वो खुद लक्ष्मीबाई नगर वहां पर रहता है, क्योंकि वो एक सरकारी अधिकारी था और उसे सरकार की ओर से एक मकान मिला था और उसके ऑफिस के करीब ही वो मकान था। जो इसने क्या है जो फ्लैट खरीदा था द्वारिका में, वहां पर वो क्या है अभी नहीं जाना चाहता था। फिर क्या है इसने जो फ्लैट खरीदा था वो क्या है लोन पर लिया था और इसका जो सैलरी मिलता था उसका एक बड़ा हिस्सा उसे चुकाने में चला जाता था और ये अपना फ्लैट जो है किराए पे देने के लिए सोच ही रहा था, लेकिन किराएदार नहीं मिल रहे थे, क्योंकि द्वारिका में क्या है इतनी ज्यादा सुविधा ना होने की वजह से कम ही लोग वहां पर रहते थे। और उत्तर भारत में जो क्या है शीतलहर का प्रकोप छाया हुआ था, तो इसमें क्या है दिल्ली जो है वहां पर बहुत सारे लोगों की मृत्यु हो गई थी। और चंद्र प्रकाश महीने में एक बार द्वारिका जाया करता था, क्योंकि जो मेंटेनेंस का खर्च जो होता है एक हजार रुपए देने के लिए कभी कभार जब भी जरूरत पड़ती बीच में भी वो जाया करता था। कभी कभार उसकी पत्नी भी उनके साथ आया करती थी। इसी तरह से जब वो अपने क्या है फ्लैट को देखने के लिए मारुति कार में बैठकर जा रहा था, तब जो है वहां पर जो अधनंगे स्त्री और पुरुष बच्चे जो उनकी स्थिति, दया निधि स्थिति थी, उसको देखकर इसके मन में जो है करुणा भर आती है। और वो क्या है, उनके बारे में क्या है, पूनम से कहता है कि देख रही हो इनकी स्थिति। तो पूनम कहती है कि ये स्थिति के खुद जिम्मेदार वही है, क्योंकि यहाँ पर बताया जाता है कि ऐसे लोग काम नहीं करते, तो काम नहीं करते इसीलिए तो इनका जीवन ऐसा है। इस तरह से पूनम जब कहती है तो इस बात से चंद्रप्रकाश जो है सहमति नहीं होती। वो कहते हैं कि उन्हें कौन काम देगा, कोई काम अगर वो कारखाने में करने के लिए तैयार भी हो जाए वहां से उनको धुतकार कर भेज दिया जाएगा। और कोई क्या है भीख मांगना पसंद नहीं करता, वो सम्मान से जीना चाहता है। अगर इनके पास भी नौकरी होती तो वो क्या है चौराहे पर इस तरह स्थिति में ठंड से तड़पते हुए नहीं पड़ते। इस तरह से इन दोनों में बातें होती हैं। तो यहाँ पर जो हमारे देश में जो बेकारी की समस्या है इसके बारे में पता चलता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो रेन बसेरे इन लोगों के लिए बनाए जाते हैं वे भी वहाँ के जो क्या है संचालक जो हैं कुछ पैसे लेकर जो पैसे देता है उन्हीं को रहने के लिए देते हैं। और ऐसे लोगों को ऐसी सुविधा मिल भी नहीं सकती, क्योंकि उनके लिए खाने के लिए पैसे नहीं है, पहनने के लिए कपड़ा नहीं है, वो क्या है पैसे देकर रैन बसेरों में कैसे रह सकते हैं। ये बात भी सामने आती है, जो कि ऐसे लोगों को सरकार जो सुविधा देता है वो सुविधा भी उन लोगों तक नहीं पहुंचती। जो बीच में जो लोग होते हैं, ऐसे संचालक जो होते हैं, वे किस तरह से उन लोगों का हक जो है मारते हैं कुछ चंद पैसों के लिए, ये भी उस क्या है इस पाठ के जरिए हमें पता चला था। तो यहाँ पर जब ऐसी स्थिति में ये लोग पड़े हुए थे, ये देखते हुए चंद्र प्रकाश के मन में जो है एक करुणा उनके प्रति उत्पन्न होती है। तभी क्या है उसके जो फ्लैट था द्वारिका में वहां का गेट आ गया था। तो आगे पाठ अब हम देखेंगे। तो पिछली कक्षा में पाठ आपका यहाँ तक हुआ था। तो अब है अब जो है इसके जो इसने फ्लैट खरीदा था वहां ये आ गए थे, वहां का मुख्य जो गेट होता है वहां पर आ गए थे। तो चंद्र प्रकाश ने अपनी कार को बेसमेंट में पार करते हुए फिर जो है अपने इन्हीं फ्लैट के पास जाता है। जैसे ही उसने अपने फ्लैट का दरवाजा खोला, यानी उसका फ्लैट इस प्रकार था कि जो एक बड़ा सा हॉल जो है, एक बड़ा सा डाइनिंग हॉल से उसका दरवाजा खुलता है और वो क्या है वहां से उसके सामने ही एक सर्वेंट रूम, उसमें उसे लगा हुआ एक स्टोर रूम, वहीं पर एक बाथरूम। फिर जो है वहां से होते हुए अगर थोड़ी आगे जाए तो तीन बड़े-बड़े जो है कमरे थे। क्या है उसे एक यह नहीं हर एक कमरे के लिए एक बालकोनी थी और साथ ही साथ क्या है हर एक कमरे को कमरे में अलग-अलग बाथरूम भी था। उसी से लगी हुई एक बड़ी सी रसोई थी। इस तरह से चंद्र प्रकाश का जो फ्लैट है बहुत अच्छी तरह से था और वहां पर जो पेंट और पानी की व्यवस्था और क्या है करंट की व्यवस्था, विद्युत की व्यवस्था, सारा काम हो गया था और ये घर जो है रहने के काबिल था। तो जैसे ही चंद्र प्रकाश अपने फ्लैट में जाते हैं और क्या है उसका मुआयना करने लगते हैं, यानी जब वो घर के अंदर घुसते हैं तो कुछ गंदी सी स्मेल आती है। तो वो क्या है कम, यानी पूरा फ्लैट बंद होने की वजह से क्या है हवा जहां पर नहीं ठीक से पहुंच पाती तब इस तरह क्या है गंदी सी जो हवा है भर जाती है। तो चंद्र प्रकाश खिड़कियां और दरवाजे जो है वो खोलता है। फिर जैसे ही उसने दरवाजा और खिड़कियां खोली, दो कबूतर के जोड़े जो हैं वो भी वहां से उड़ते हुए बाहर चले जाते हैं। फिर जो है यहाँ पर चंद्र प्रकाश की पत्नी जो पूनम है वो क्या है वहां पर वहीं उनके फ्लैट से लगा हुआ एक क्या है दूसरे फ्लैट में कुछ काम चल रहा था। वो बालकोनी में जाकर वो देखते हुए खड़ी हो जाती है। चंद्र प्रकाश जो है वहां पर कितनी गंदगी जमी है ये देखने के लिए एक खिड़की पर अपना अपनी उंगली ऐसे घिसता है तो बहुत सारी धूल जो है उसकी उंगली में लग जाती है। उसे दिखाते हुए पूनम को कहता है, देखो कितनी गंदगी भरी है और यहाँ पर अगर कोई ना हो, मकान खाली हो तो इस तरह से गंदा हो जाता है। तो पूनम अपने पति से कहती है, मैंने तो कितनी बार आपसे कहा है कि किराए पर इस घर को यानी इस फ्लैट को दे दो, कम से कम कुछ तो पैसे हमें मिलेंगे और साथ ही साथ क्या है फ्लैट भी साफ सुथरा रहेगा। तो यहाँ पर चंद्र प्रकाश अपनी पत्नी से कहता है, हाँ इसीलिए तो इन्हें यहाँ पर द्वारिका में क्या है कम लोग ही रहते हैं, क्योंकि यहाँ पर सुविधा जो है इतनी अच्छी तरह से नहीं है। तो जो रिटायर्ड हो चुके हैं वो अपने बच्चों के साथ रहते हैं, या जिन लोगों के लिए, जिन लोगों के पास रहने के लिए मकान नहीं, वही क्या है, क्या है यहाँ पर आकर रहते हैं। तो यहाँ पर वो बताते हैं कि स्पष्ट करते हैं कि किस लिए वो किराए पर घर नहीं जा रहा है, यानी किराए पर क्यों नहीं दिया जा रहा है, क्योंकि द्वारिका जो है वो क्या है थोड़ा सा दूर है और वहां पर जो है इतनी अच्छी सुविधा नहीं है, इसीलिए लोग वहां पर आकर घर लेने के लिए पीछे हटते हैं। तो ये बात उसे स्पष्ट करते हैं। तो यहाँ पर पूनम जो बालकनी में जाकर उसी से लगा हुआ, यानी उनकी फ्लैट से लगा हुआ एक जो फ्लैट का काम चल रहा था उसे देखकर खड़ी हो जाती है। तो चंद्र प्रकाश भी उसके साथ जाकर वहां पर खड़े हो जाते हैं और दोनों कुछ देर खड़े होते हैं। तभी क्या है, उनके शरीर को पार करने वाली ज्यादा ठंड हो रही थी, उनके शरीर से होते हुए आ रही थी, इतनी क्या है वहां पर सर्द थी, यानी इतनी ज्यादा वहां पर शीत था। तो चंद्र प्रकाश और पूनम कुछ देर खड़े होकर अपने कमरे के अंदर आ जाते हैं और सारे दरवाजे और खिड़कियां बंद करने लगते हैं। और यहाँ पर पूनम जो है, पूनम और चंद्र प्रकाश अपने घर में कुछ समय बिताने के बाद अब जो है वो बाहर कहें निकलते हैं, अपने घर से बाहर निकलते हैं। तभी जो है दो जो कबूतरों का जोड़ा है वो जो बाहर चला गया था, अभी जो है जहां पर एग्जिस्ट जो यानी एग्जिस्ट के लिए जो छोटी सी खिड़की दरवाजे के ऊपर बनी रहती है, वहां से वो कबूतरों का जोड़ा जो है फिर घर के अंदर जाने का प्रयास कर रहा था। उसे देखते हुए चंद्र प्रकाश बताते हैं कि ये देखो, आदमियों के लिए रहने के लिए घर नहीं है, अभी जो है ये अंदर इतने बड़े से फ्लैट रह रहे हैं और आदमी जो है वो ठंड के मारे मरे जा रहे हैं। तो फिर जो है यहाँ पर पूनम जो है वो कहती है, यानी पूनम यहाँ पर हाँ कहते हुए अपनी सहमति बताती है। फिर उसी फ्लैट से कुछ दूरी पर जब खड़े होते हैं तो दूरी पर कुछ अधनंगे बच्चों को देखते हुए उनकी ओर उंगली का इशारा करते हुए चंद्र प्रकाश कहते हैं, वो देखो किस तरह से शीत के प्रकोप से ऐसे क्या है वो ठंड में वहां पर क्या है ठंड से वो कांप रहे हैं और बहुत सारे लोगों की मृत्यु भी इसी शीत की वजह से हो रही है। पूनम को कहते हैं कि क्यों ना हम अपना जो फ्लैट है वो कुछ दिनों के लिए इन लोगों को दे दे, जो कि इनका कोई क्या है रहने के लिए जो स्थान नहीं है और क्या है मरे जा रहे हैं, ऐसे लोगों को कुछ दिन तक हमारा जो घर है उनको दे दे। शीत जाने के बाद हम अपना घर खाली करवा लेंगे।
तो पूनम जो है इस बात से सहमत नहीं होती और चंद्र प्रकाश कहते हैं वो देखो कितने लोग इस ठंड के मारे मरे जा रहे हैं, कुछ दिन तो हम इनको जो है क्या है अपने घर में क्या है अपना हम हमारा घर दे देंगे ताकि क्या है कुछ तो ये ठंड से बचे। पूनम इस बात से सहमत नहीं होती। वो कहती है कि हाँ दे दो, घर इनको दे दो, और जो है ये एक बार जब घर में आ जाएंगे अपना फ्लैट जो है तुम भूल जाओ, क्योंकि ऐसे लोग जो है वो एक बार अंदर आने के बाद कभी अपना यानी कभी घर खाली करके नहीं देंगे, और हम क्या है किसी से जबरदस्ती तो घर खाली नहीं करवा सकते। इस तरह से पूनम कहती है। तो यहाँ पर चंद्र प्रकाश कहता है कि वो देखो कबूतर ये क्या है इतने बड़े फ्लैट में अपना राज जमाए हुए हैं और यहीं पर जो है गंदगी फैला रहे हैं। मैं तो क्या है ऐसे लोगों के लिए जो कि ये लोग जो है ठंड से मरे जा रहे हैं उन लोगों को अगर हम घर देंगे तो वो तो हमारा एहसान ही मानेंगे, और जो है वो क्या है इस तरह जो तुम सोच रही हो वो कभी नहीं होगा। वो फिर जो है पूनम कहती है कि अगर वो इस तरह से नहीं होगा तो भी क्या है अगर वो खाली करके घर दे देंगे तो भी यहाँ पर रहने जैसे क्या है ये घर सुव्यवस्थित नहीं रहेगा, बल्कि वो घर को इतना गंदा कर देंगे कि कोई यहाँ पर नहीं रह सकता, ऐसे बनाकर चले जाएंगे। फिर चंद्र प्रकाश कहते हैं कि नहीं, वो लोग तो हमारा एहसान मानेंगे और जो है वे लोग इस तरह से गंदा घर नहीं करेंगे। और ये बात भी क्या है चंद्र प्रकाश अपनी पत्नी पूनम से कहते हैं। और ये ये जब वो कहते हैं तो उनके मुख यानी वो जो बता रहे थे उसके साथ उनका बॉडी लैंग्वेज जो है ये कह रहा था कि वो उनको विश्वास है कि वे लोग इस तरह से नहीं करेंगे। तो पूनम कहती है ठीक है, इस सोसाइटी के जो पद अधिकारी हैं उनसे पहले अनुमति ले लो, फिर अपना घर जो है इन लोगों के लिए दे दो। फिर जो है चंद्र प्रकाश जो सेक्रेटरी था उनसे बात करने के लिए जाते हैं और वो बताते हैं कि ये सोसाइटी में मैं जो सड़क पर रहने वाले अधनंगे जो बहुत सारे शीत की वजह से मृत्यु हो रही है, ऐसे लोगों को रहने की यहाँ पर अनुमति दे। लेकिन उस सोसाइटी का जो सेक्रेटरी है चंद्र प्रकाश की बात सुनकर कहता है कि हम तुम्हारी बातों का आदर करते हैं, लेकिन ये सोसाइटी में जो लोग हैं उनका एक क्लास है, एक जेंटरी है। जेंटरी का मतलब है एक क्लास है। वे लोग ऐसे लोगों के साथ रहना पसंद नहीं करते और ये एक ग्रुप हाउसिंग सोसाइटी है। यहाँ पर रहने वाले लोगों की भावनाओं को क्या है, मुझे उन भावनाओं को देखना है, उनका आदर करना है, तो ऐसे लोगों के साथ वो रहना पसंद नहीं करेंगे। इस तरह से चंद्र प्रकाश ने उनसे पूछा था, उसका उत्तर उनको मिलता है। चंद्र प्रकाश और कुछ बात करना नहीं चाहते और वो समझ जाते हैं कि यहाँ पर उनको रहने के लिए वो अनुमति नहीं देंगे। लेकिन उनके मन में एक बात आती है कि क्या है कि ये तो मेरा फ्लैट है, मैं किसी को रहने के लिए अलो करूं या ना करूं ये मेरे पर है, इनको क्या, इस तरह की बात आती है। लेकिन वो यानी ये सारी बातें क्या है, करना भी व्यर्थ है, ऐसे समझकर वहां से वो आ जाते हैं। फिर जो है पूनम और चंद्र प्रकाश वहां से क्या है, वहां से निकलते हैं, अपने यानी लक्ष्मीबाई नगर के लिए निकलते हैं। तो जैसे ही फिर वो वापस आ रहे थे, रास्ते में यानी रास्ते पर जो क्या है, वहां से जब निकलते हैं उस सड़क के किनारे बैठे पांच छह बच्चों पर उनकी दृष्टि जाती है, जो कि एक जो है सोसाइटी से फरलांग भर आगे निकले उसी रेड लाइट के पास, एक रेड लाइट के पास सड़क के किनारे पांच छह बच्चे बैठे हुए थे, जिनकी उम्र चार साल से लेकर दस साल के तक की उम्र थी। ऐसे बच्चे वहां पर बैठे हुए थे और क्या है, सिग्नल भी पड़ गया। क्या है, यहाँ पर चंद्र प्रकाश जो है उन बच्चों की ओर देखते हैं। वो बच्चे, बच्चों की आंखों में एक प्रकार की आशा जो थी, जो कि चंद्र प्रकाश की, और वो देख रहे थे। साथ ही साथ एक साड़ी में अपने बदन को वो ढकने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन उनके नंगे पैर जो है उस साड़ी में क्या है ढक नहीं पा रहे थे। उनकी ये स्थिति जो है चंद्र प्रकाश देखकर फिर से उनके मन में करुणा भर आती है। फिर चंद्र प्रकाश जो है उनकी ओर देखने लगते हैं। फिर उसकी मदद करने के लिए है अपने कोट से क्या है पैसे निकालने लगते हैं। एक सौ रुपया अपने कोट से निकालते हैं और देने के लिए सोचते हैं। फिर वो सोचने लगते हैं कि इन पैसों से क्या है उनका, उनको तो इन्हीं शीत से जो है बचने के लिए तो कुछ नहीं होगा, इनका कुछ नहीं होगा एक सौ रुपया से। ऐसे सोचकर वो फिर क्या है, ये अपनी करुणा को मन में ही महसूस कर रह जाते हैं और वो क्या है, पैसे दे, देने के लिए भी एक बार सोचकर ये सौ रुपया से उनका तो जो है शीत के प्रकोप से तो नहीं बचेंगे, ऐसे सोचकर रह जाते हैं। बच्चों की आंखें चंद्र प्रकाश की ओर ही होती है। चंद्र प्रकाश उन आंखों में क्या है, एक आशा देखते हैं। चंद्र प्रकाश को उनके ऊपर करुणा आ जाती है। जब ग्रीन सिग्नल पड़ती है तो उस वक्त बच्चों की ओर देखते हुए बाय बाय करने के लिए चंद्र प्रकाश जो है उनकी ओर बाय बाय करते हैं तो उन बच्चों की आंखों में जो है ये खुशी झलक पड़ती है। बच्चे चंद्र प्रकाश को देखने लगते हैं। आप भी उनकी आंखों में एक आशा जो है चंद्र प्रकाश देख रहे थे। वो खुशी से बच्चे क्या है चंद्र प्रकाश की ओर देखने लगते हैं, जबकि वो बाय बाय करते हैं। और गाड़ी कुछ आगे जाती है, चंद्र प्रकाश कांच की खिड़की से, जो कार की खिड़की थी उससे देखते हैं तो बच्चे जो है ठंड के मारे क्या है उस यानी जो फटी पुरानी साड़ी से अपना हाथ नहीं निकाल रहे थे, बाय करने के लिए हाथ भी नहीं निकाल रहे थे, इतनी शीत वहां पर थी। तो चंद्र प्रकाश जो है उन बच्चों के प्रति करुणा जो है मन में भर लेते हैं। और चंद्र प्रकाश यहाँ पर एक बात भी सोचते हैं कि क्या है उन बच्चों को देखकर जो इनका एक दो साल का बच्चा है उसे वो किस तरह से गर्म कपड़े पहनाते हैं, गर्म दूध और गर्म खाना खिलाकर क्या है उसे रखते हैं। फिर भी कभी कभार उसे जुकाम आ जाता है, कभी तबीयत बिगड़ जाती है। अब ये जो अर्ध नंगे जो बच्चे हैं वो किस तरह से शीत के प्रकोप में जो कि कपड़े तक नहीं है, किस तरह से उनका जो स्वास्थ्य है वो किस तरह प्रकार होगा, ये बात भी सोचकर उनके मन में करुणा आ जाती है। तो जो कहें यहाँ पर जो पाठ है आपका सिर्फ इतना ही है। यहाँ पर चंद्र प्रकाश जो है ये एक जो अधनंगे बच्चे हैं, ऐसे जो कि जिसके घर नहीं है उनको अपने घर में कुछ दिन रहने की इजाजत देना चाहते थे, लेकिन इस समाज में रहे क्लास की वजह से, इस समाज में रहे कुछ लोगों की अनुमति ना मिलने के बाद वो विवश हो जाते हैं। अपना घर होते हुए भी उनको रहने के लिए अलाउ नहीं कर पाते। और जो बेकारी की समस्या होने की वजह से जो मनुष्य की स्थिति होती है, इसे भी इस पाठ में बहुत अच्छी तरह से जयप्रकाश कर्दम जी जो हैं वो यहाँ पर बताए हैं।
साथ ही साथ यहाँ पर जो यानी भीख मांगता है, जो रहने के लिए अपना गुजारा नहीं करता, वह किस तरह से हर एक कहें हर एक समस्या का जो समस्या को जूझता है, ये बात भी यहाँ पर इन्होंने बताई है। तो पाठ इतना ही था। अगली कक्षा में किसी और पाठ के बारे में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।